हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं वर्कशीट नंबर 89 जो टेंथ क्लास के लिए है और आप सभी को 22 फरवरी को मिली है। ये वर्कशीट बेटा के स्टडी के ऊपर है। इसमें आपको पहले पैराग्राफ दिया हुआ है, उसके बाद आपको दिए हैं इसमें चार प्रश्न और ये चारों ही प्रश्न आपको करने हैं। तो क्या लिखा हुआ है वो देखो, मादा जनन तंत्र में आंतरिक व बाह्य अंग होते हैं। इस तंत्र का कार्य नए जीवों को जन्म देना है। मानवों में मादा जनन तंत्र जन्म के समय अपरिपक्व होता है और किशोर अवस्था में जनन कोशिका बनने के लिए, सॉरी, बनाने के लिए विकसित हो जाती है। ठीक है, अब पढ़ते हैं मादा जनन तंत्र का कौन सा अंग भ्रूण को रोपण का स्थान है। बेटा भ्रूण कब बनता है? जब उसमें निषेचन हो जाएगा, मतलब अंड कोशिका और शुक्राणु दोनों मिल जाएँगे तब भ्रूण बनेगा। ये हमें पता है लगातार विकसित होते जाएँगे। तो इसका रोपण का स्थान कहाँ है, कहाँ जाके ये रुक जाता है, तो वो है आपका गर्भाशय, आंसर आएगा। इसके बाद है कौन सा कथन असत्य है, मतलब गलत दिया हुआ है। सारे चार हमारे पास ऑप्शन है, उनमें से तीन जो है वो सही होंगे और एक गलत होगा। पहला पढ़ते हैं, लड़की के जम, जन्म के समय ही अंडाशय में हजारों अपरिपक्व अंडे होते हैं। बिल्कुल सही बात, वो पके हुए नहीं हैं अभी। अच्छा, दूसरा, निषेचन का स्थान गर्भाशय है। क्या गर्भाशय में निषेचन होता है? नहीं, रोंग। कहाँ पर निषेचन होता है बेटा? ये फैलोपियन ट्यूब या अंडवाहिनी में यहाँ पर निषेचन होता है। गर्भाशय ये पार्ट है और यहाँ पे कोई निषेचन नहीं होता है। तो इसका मतलब एक तो हमें मिल गया, ये गलत हमें लग रहा है। आगे पढ़ लेते हैं। यदि अंड कोशिका निषेचित नहीं होती तो गर्भाशय परत के साथ निष्कासित हो जाती है, बिल्कुल सही। ऋतु स्राव या रजोधर्म लगभग हर महीने होता है, बिल्कुल सही। तो आंसर इज़ बी. अगला है, अनिषेचित अंड कोशिका का जीवन काल कितना होता है? तो जीवन काल जो अंड कोशिका का है वो बेटा एक दिन का होता है। अगर एक दिन में निषेचन हो गया तो ठीक, नहीं तो वो खत्म हो जाता है। अगला है आपके पास बेटा एक चित्र दिया हुआ है, तो ये चित्र हम सबको पता लग गया, तो मादा जनन तंत्र दिया हुआ है। इसके अंदर इस बार यही इसी टाइप के क्वेश्चन आने हैं बेटा, मतलब चित्र की तो आप प्रैक्टिस कर ही रहे हो, लेकिन लेबलिंग के क्वेश्चंस ज़्यादा आएँगे, मतलब आपको नामांकित करने के लिए कहा जाएगा। चित्र बना हुआ अगर मिल गया तो उसे सिर्फ नाम देना है। तो नाम हमारे पास, जो हमारे पास ये ट्यूब नज़र आ रही है, ये है अंडवाहिका, ठीक है। और यहाँ क्या नज़र आ रहा है, ये गर्भाशय था, तो ये वाला पोर्शन क्या है, ये है योनि मार्ग।
तो सभी को ये क्लियर हो गया, तो answer is A. Thank you बच्चों, thank you for watching. Next worksheet जल्दी ही अपलोड करूँगी, ठीक है। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता तो आप पूछ लेना।